हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में Dishonour of Negotiable Instrument को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जब हम बात कर रहे हैं Negotiable Instrument के डिसऑनर की, तो यहाँ पे Negotiable Instrument मतलब क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होंगी। तो सेक्शन 13 Negotiable Instrument act के अकॉर्डिंग Negotiable Instrument में आपका promissory note, चेक और bill of exchange, ये तीनों चीज़ें इंक्लूड है। तो इन तीनों चीज़ों के डिसऑनर के बारे में यहाँ पे डिस्कशन होगा। Is it clear? तो अब डिसऑनर मतलब है क्या? Negotiable Instrument तो ये है, पर डिसऑनर मतलब क्या हो गया? ठीक है, डिसऑनर का मतलब होता है कि नॉट ऑनरिंग द ऑब्लिगेशन। आप ऑनर नहीं कर रहे हो, आप रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हो। रिस्पेक्ट किस चीज़ की? अगर हम in respect of promissory note, cheque या bill of exchange के बारे में बात करते हैं तो बट ऑब्वियस सी बात है, इनके साथ कुछ ऑब्लिगेशंस थी, कुछ लाइबिलिटी थी जो पे करनी थी सर्टेन टाइम पे, सर्टेन अमाउंट में, है ना। तो वो चीज़ जब आपने नहीं कंप्लीट की या अपनी ऑब्लिगेशन को या अपनी प्रॉमिस को कंप्लीट नहीं किया, पूरा नहीं किया, तो हम कहते हैं आपने उसको ऑनर नहीं किया, तो उसी को हम कहते हैं डिसऑनर। तो Dishonour of Negotiable Instrument का मतलब हो गया कि जब Negotiable Instrument से रिलेटेड जो भी ऑब्लिगेशंस थी उस ऑब्लिगेशन को ऑनर नहीं किया गया हो, उनको रिस्पेक्ट नहीं दी गई या उनको कंप्लीट नहीं किया गया, उस ऑब्लिगेशन को मीट आउट नहीं किया गया, तो हम उसको बोलेंगे Dishonour of Negotiable Instrument. Clear है? अब जैसे तीन चीज़ें हैं हमारी, चेक, promissory note और bill of exchange. तो अगर हम चेक और promissory note की बात करते हैं तो यहाँ पे जो डिसऑनर होगा वो क्या होगा? नॉन पेमेंट होगा। मतलब कैसे कि आपको पता है कि ऑब्लिगेशन, तो अगर चेक है, चेक अगर आपने कट करके बैंक को प्रोवाइड किया और बैंक ने पेमेंट करने से मना कर दिया, तो बैंक की ऑब्लिगेशन क्या थी? उसका पेमेंट करना, और उन्होंने वो डिनाई कर दिया, तो क्या हो गया? डिसऑनर हो गया। इसी तरह promissory note है, promissory note अगर मैंने बनाया, मैंने प्रॉमिस किया कि मैं आपको इतने रुपए पे करूँगी और फिर मैंने उसको डिनाई कर दिया और ये मैंने पेमेंट नहीं करी, तो वो क्या हो गया? हमारा ऑब्लिगेशन पूरा नहीं हुआ। तो it means कि अगर चेक और promissory note का केस होगा तो डिसऑनर सिर्फ और सिर्फ किस वजह से होगी? नॉन पेमेंट की वजह से। मतलब अगर इनका ऑब्लिगेशन ही यही है कि पेमेंट हो जानी चाहिए, अगर ये पेमेंट नहीं हुई तो ये फिर क्या कहलाएँगे? डिसऑनर। वहीं पे अगर बात bill of exchange की करते हैं तो बिल ऑफ exchange दो वजह से डिसऑनर होता है, एक तो नॉन एक्सेप्टेंस या फिर नॉन पेमेंट। अब आपको पता है कि bill of exchange में क्या होता है कि मान लीजिए आपने क्रेडिट पे कोई गुड्स सोल्ड किया है और क्रेडिट पे गुड्स सोल्ड करके आपने सामने वाली पार्टी ने टाइम मांगा कि ठीक है हम 3 महीने बाद 2 महीने बाद पेमेंट करेंगे, तो आपने एक लिख के बिल दे दिया कि ठीक है आप इतना पेमेंट इस डेट को और इतने महीने बाद करिएगा, ठीक है, आपने वो चीज़ मेंशन कर दी। अब ये बिल वैलिड कब होगा? जिसको पेमेंट करना है अगर वो साइन नहीं करे तो, तो क्या ये वैलिड होगा? नहीं, एक्सेप्टेंस तो ज़रूरी है ना। तो अगर आपने एक्सेप्ट ही नहीं किया बिल, या फिर बिल बाद में प्रेजेंट किया गया और तब उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया, तो अगर एक्सेप्टेंस ही नहीं किया है तो भी वो क्या हो जाएगा? डिसऑनर हो जाएगा। ठीक, पेमेंट नहीं किया तो एक तो है ही है, पर अगर एक्सेप्ट भी नहीं किया तो भी क्या हो जाएगा? bill of exchange dishonour हो जाएगा, क्योंकि bill of exchange तभी वैलिड होगा जब तक कि वो एक्सेप्ट ना हो। मतलब अगर आपका वैलिड करना है तो आपको एक्सेप्टेंस ज़रूरी है, अगर एक्सेप्टेंस नहीं है तो वैलिड नहीं है। क्लियर है?
तो इसलिए ये दोनों ही रीज़न से डिसऑनर होता है। क्लियर है? तो अब अगर हम डिसऑनर को एकदम क्रक्स में देखें तो डिसऑन Negotiable Instrument को हम डिसऑनर दो वजह से कर सकते हैं। एक होता है हमारा नॉन एक्सेप्टेंस, जिसको सेक्शन 91 के अंदर डील किया गया, और दूसरा होता है हमारा नॉन पेमेंट, जिसको सेक्शन 92 के अंदर डील किया गया। Is it clear? तो Negotiable Instrument act के 91 में नॉन एक्सेप्टेंस से डिसऑनर कब होगा और 92 में नॉन पेमेंट से डिसऑनर कब होगा, ये बताया गया। अब आपको पता है नॉन एक्सेप्टेंस से तो क्या होता है, बिल ऑफ एक्सचेंज होता है, ठीक है, बल्कि नॉन पेमेंट से तो तीनों ही हो सकते हैं, बिल ऑफ एक्सचेंज भी, प्रोमिसरी नोट भी और चेक भी, ठीक। अब हम सबसे पहले बात करेंगे किसकी, डिसऑनर बाय नॉन एक्सेप्टेंस, ठीक है। सेक्शन 91 क्या कहता है कि कोई भी bill of exchange non acceptance की वजह से डिसऑनर कब कहलाएगा, जब उसमें कुछ कंडीशंस दी गई हैं इस सेक्शन के अंदर कि अगर ये कंडीशंस होती हैं तो ही हम उसको कहते हैं कि भाई ये नॉन एक्सेप्टेंस की वजह से ये बिल डिसऑनर्ड हो चुका है। तो पहली कंडीशन क्या कही गई वहाँ पे कि जो भी ड्रॉवी है, क्योंकि एक्सेप्ट किसको करना था, ड्रॉई को ही एक्सेप्ट करना था, है ना। ड्रॉवर तो लिख के बिल दे दिया कि आप 3 महीने बाद पेमेंट करिएगा, एक्सेप्टेंस किसकी ज़रूरत थी, ड्रॉई की। तो जो ड्रॉई है या और भी बहुत सारे ड्रॉइज हैं, लेकिन पार्टनर की बात नहीं कर रहे हैं, ड्रॉइज की बात कर रहे हैं। अगर वो जब बिल प्रेजेंट किया गया उसके 48 घंटे के अंदर उसको एक्सेप्ट नहीं किए और उस बिल की एक्सेप्टेंस रिक्वायर्ड थी, तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या कहेंगे कि वो बिल डिसऑनर हो गया, ठीक। दूसरी केस ये है कि अगर बिल को प्रेजेंट किया गया कि वो एग्जीक्यूट किया जाए और उस केस में उन्होंने बिल को एक्सेप्ट ही नहीं किया कि नहीं ये मेरा बिल ही नहीं है, ठीक है, ऐसे करके उसको एक्सेप्ट ही नहीं किया, तो ऐसे सिचुएशन में भी वो क्या कहलाएगा, डिसऑनर बाय नॉन एक्सेप्टेंस, ठीक है। नेक्स्ट क्या कहा गया कि अगर आपका जो ड्रॉई है वो इनकम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट है, मतलब जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, जो भी चीज़ें थी उसमें वो इनकम्पिटेंट है, वो, वो मतलब, अ, जैसे कहते हैं ना कि कैपेबिलिटी नहीं है कि वो, वो कर सके, इनकम्पिटेंट है, तो ऐसे सिनेरियो में भी हम क्या कहेंगे कि वो नॉन एक्सेप्टेंस की वजह से डिसऑनर माना जाएगा। मतलब ड्रॉई ही कैपेबल नहीं है, कम्पिटेंट नहीं है, तो हम उसको फिर नॉन एक्सेप्टेंस ही ट्रीट करेंगे और वो बिल डिसऑनर कहलाएगा। इसके अलावा क्या कहा गया कि अगर ड्रॉवी ने बिल एक्सेप्ट तो कर लिया पर क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस दी है, मतलब क्या कि बिल को एक्सेप्ट करते वक्त कोई ना कोई कंडीशन अटैच कर दी है कि ठीक है हम पेमेंट करेंगे अगर ऐसा होगा तो, या ऐसा होगा तो, मतलब कोई ना कोई कंडीशन साथ में अटैच की है, तो उस केस में भी वो क्या कहलाता है आपका नॉन एक्सेप्टेंस कहलाएगा और वो डिसऑनर ट्रीट किया जाएगा। Is it clear? तो अगर आप कंडीशन के साथ एक्सेप्ट कर रहे हैं, मतलब क्वालिफाइड आप बिल एक्सेप्ट, एक्सेप्टेंस दे रहे हैं बिल का, तो ऐसे सिचुएशन में भी वो क्या कहलाएगा, डिसऑनर कहलाएगा, ठीक है। और एक और, अ, चीज़ है जो कि सेक्शन 91 के अंदर तो नहीं डील की गई, सेक्शन 61 के अंदर डील की गई है, पर वहाँ पे भी ये बात बोली गई कि अगर जो ड्रॉई है वो कोई फिक्टिशियस पर्सन है, मतलब बेसिकली वो रियल में एग्जिस्ट ही नहीं करता वो पर्सन, और आपने उसके नाम का बिल लिख के रखा है, तो भी वो बिल क्या कहलाएगा, नॉन एक्सेप्टेंस। या फिर आप ऐसा कह लीजिए कि जो ड्रॉई था उसको बहुत ढूंढा गया लेकिन उसके बाद भी ड्रॉई मिल ही नहीं रहा है, तो बिल किसको दिखाया जाए, किससे पेमेंट ली जाए, तो कौन बिल एक्सेप्ट करेगा। तो ऐसा अगर मिल ही नहीं रहा है तो भी हम क्या कहेंगे कि वो डिसऑनर हो गया बिल। ऐसा सेक्शन 61 ने डील किया, ठीक।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अगर डिसऑनर नॉन पेमेंट की वजह से होगा तो क्या कैसा सिचुएशन होती है। तो इसको सेक्शन 92 में डील किया गया एनआई एक्ट के, वहाँ पे बोला गया अब जो नॉन पेमेंट का केस है तो तीनों पे एप्लीकेबल होगा, ठीक है। तो promissory note, bill of exchange या चेक, हम उसको नॉन पेमेंट की वजह से डिसऑनर्ड कब कहेंगे, जबकि जो भी मेकर है, मतलब promissory note को जिसने बनाया है, क्योंकि वो प्रॉमिस कर रहा है कि मैं पेमेंट करूँगा, तो ये मेकर हो गया या बिल का एक्सेप्टर, क्योंकि बिल में ड्रॉवर लिख के भेज देता है कि भाई आपको तीन महीने बाद पेमेंट करना है, तो ड्रॉई एक्सेप्ट करता है, तो या तो फिर एक्सेप्टर ऑफ द बिल, या फिर हम कहते हैं ड्रॉई ऑफ चेक। चेक के केस में आप, आपका बैंक अकाउंट है तो आप क्या हो गए ड्रॉवर, आप चेक लिख के देते हैं, किसको लिख के देते हैं, बैंक को लिख के देते हैं कि मेरा चेक का इनकैश कर दीजिए, तो ड्रॉवी कौन हो जाता है आपका, बैंक हो जाता है। तो उन्होंने कहा कि अगर नोट का केस है तो उसमें मेकर, बिल का केस है तो एक्सेप्टर, और चेक का केस है तो ड्रॉई। अगर वो जब भी पेमेंट करना था, जिस टाइम पे पेमेंट करना था, वो पेमेंट करने में डिफ़ॉल्ट कर जाते, पेमेंट नहीं कर पाते हैं, तो वही हम उसको क्या कहेंगे, नॉन पेमेंट की वजह से ये चेक डिसऑनर हो गया, ये बिल ऑफ एक्सचेंज या promissory note डिसऑनर हो गया। क्लियर? ये बात सेक्शन 92 में कही गई, ये पूरी बात कि हम कब इसको नॉन पेमेंट की वजह से डिसऑनर कहेंगे। वहीं सेक्शन 76 में एक और बात कही गई, एनआई एक्ट के सेक्शन 76 में, वहाँ पे क्या कहा गया कि नॉन पेमेंट की वजह से हम एनआई इंस्ट्रूमेंट्स को डिसऑनर एक और वजह से कहेंगे कि अगर वो प्रेजेंट किया गया था, ठीक है, अ, मतलब वो एग्जीक्यूट हो जाए, मतलब उसका पेमेंट कर दिया जाए, वो प्रेजेंट किया गया और ओवरड्यू भी था, मतलब आपके पास पेमेंट करने के लिए कंडीशंस थी, आपको पेमेंट करना था, आपके पास ओवरड्यू था, बैलेंस था, बट स्टिल पे नहीं किया गया वो ओवरड्यू का अमाउंट जितना पेमेंट करना था, तो भी हम उसको क्या कह देंगे, वो डिसऑनर ही कहेंगे। क्लियर है? अब इसी के रिगार्डिंग एक और केस था, मतलब उसमें उसमें इसी नॉन पेमेंट के केस को और एक्सप्लेन किया गया उस केस के अकॉर्डिंग। केस था वेंकट सुब्बे राव का, सुब्बैया का और पी आर राव टोबैको का था। तो इनके केस के अकॉर्डिंग ये बात कही गई कि अगर कोई promissory note था, ठीक है, तो जिसने प्रॉमिस किया था कि वो पेमेंट करेगा, हमने उसको उस टाइम पे जब पेमेंट करनी थी उस टाइम पे अगर रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू हमने वो पेमेंट के लिए भेजा promissory note, और उस वक्त उन्होंने उस पोस्ट को ही रिसीव नहीं किया कि भाई ये मेरे नाम का ही पोस्ट नहीं है, ठीक है, तो ऐसा अगर उन्होंने किया तो भी हम क्या कहेंगे कि ये डिसऑनर हो गया, ये एनआई जो है वो डिसऑनर माना जाएगा, ऐसा इस केस में हुआ था। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें हो गई आपकी नॉन पेमेंट की वजह से डिसऑनर की। पर यहीं पे एक चीज़ और मैं बता दूँ, जैसे जो चेक है ना, चेक के केस में एक और भी रीज़न आता है, इनसफिशिएंट बैलेंस, है ना, इनसफिशिएंसी ऑफ फंड करके, तो उसकी वजह से भी आपके चेक जो होते हैं डिसऑनर होते हैं। तो चेक के डिसऑनर के कई केसेस आ जाते हैं, उनको सेक्शन 138 के अंदर, 138, 41 इस सब, इस सब के अंदर डील किया गया है। तो बेसिकली चेक डिसऑनर होने के पीछे नॉन पेमेंट का अगर केस है तो बैंक कई रीज़न से उसको डिसऑनर करती है, है ना, जिसमें चीज़ें होती हैं कि आप जो भी वैलिड पीरियड है, टाइम पीरियड है, चेक की वैलिडिटी का टाइम पीरियड है, उसके बाद आप चेक को प्रेजेंट कर रहे हैं, या बैंक में इनसफिशिएंट अमाउंट है, है ना, या साइन क्या है आपका ओवरराइट किया गया है। तो इस तरह की कुछ कंडीशंस होती हैं जिसकी वजह से चेक को भी नॉन पेमेंट की वजह से डिसऑनर हो जाता है, ठीक है। तो वो केसेस सेक्शन 138 के अंदर डील की गई हैं, ठीक। पर अगर एनआई के हिसाब से बोले तो ये दो केसेस हैं और यहाँ पे ये दो ही बात कही गई है। अब हम बात करते हैं किसकी, कि अगर डिसऑनर हो जाता है तो फिर क्या करना चाहिए। मतलब अगर एग्जाम में ये पूछता है कि डिसऑनर के केस में होल्डर्स की क्या ड्यूटीज़ बनती है, तो उस केस में हम ये कहते हैं कि भाई नोटिस वगैरह भेजनी चाहिए। तो नोटिस ऑफ डिसऑनर भी जो है आपको सेंड करना पड़ता है, और अगर ये ना भी कहे तो अगर आप डिसऑनर पूछेगा तो आपको नोटिस वगैरह बताना चाहिए। तो नोटिस ऑफ डिसऑनर जो होता है सेक्शन 93 से लेकर 98 तक में पूरा ये चीज़ डिस्कस की गई है कि डिसऑनर की क्या नोटिसेज में क्या-क्या कंडीशंस है, वो सब यहाँ पे डिस्कस किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, जैसे मैंने कहा 93 से 98 तक, तो जैसे 93 तो आपको पता है कि ये बता देगा कि भाई किसको नोटिस भेजनी है, कौन नोटिस भेजेगा। वहीं सेक्शन 94 बोल देता है कि नोटिस किस मोड में जाना चाहिए, किसको जाना चाहिए, किस मोड में जाना चाहिए। 95 बोल देता है कि अगर जिसने भी नोटिस रिसीव की है वो प्रायर पार्टीज को, पार्टी को भी मेंशन करेगा, उनको भी इन्फॉर्म करेगा। वहीं 96 का जो सेक्शन होता है वो कहता है जो एजेंट है वो प्रिंसिपल्स को करेगा। 96 कहता है कि अगर जिसको नोटिस भेजी गई वो डेड हो गया तो क्या कंडीशन होगी। और 98 कहता है कि भाई कुछ ऐसे केसेस भी हैं जहाँ नोटिस भेजना ही ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से 93 से लेकर 98 तक के सारे सेक्शन हैं जो इस नोटिस के रिगार्डिंग ही हैं। अब हम बात करते हैं कि ये नोटिस ऑफ डिसऑनर एग्जैक्टली क्या चीज़ कहना चाहता है। तो Negotiable Instrument के केस में कहा गया कि अगर वो डिसऑनर हुआ है तो जो भी होल्डर है, ठीक है, इस वक्त वो एनआई जिसके हाथ में है, जो होल्डर है उसका, उसको वो क्या करना होता है, उसको नोटिस भेजनी पड़ती है। जो ड्रॉवर होंगे या जो उसके प्रीवियस होल्डर हैं उनको नोटिस भेजनी पड़ती है कि भाई ये जो एनआई है वो डिसऑनर हो गया और अब आप लाइबल बन रहे हैं, आपकी लाइबिलिटी अराइज हो गई है, पेमेंट नहीं हुआ है इसका, ठीक। तो जो ऑब्जेक्टिव होता है नोटिस ऑफ डिसऑनर का वो बेसिकली ये होता है कि जो भी पार्टीज़ हैं उनको आप वार्न कर सको, उनको इन्फॉर्म कर सको कि ये इंस्ट्रूमेंट अब डिसऑनर है और आप लाइबल बन रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये जो नोटिस ऑफ डिसऑनर का जो डॉक्ट्रिन होता है ना, वो principle of just and equity के बेस पे काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है ये याद रखना कि अगर आपको नोटिस तो भेजनी है, इन्फॉर्म तो करना है, अगर आपने ये चीज़ नहीं करी रीजनेबल टाइम पीरियड में, आपने इन्फॉर्म नहीं किया प्रायर पार्टीज़ को, तो आप उन पार्टीज़ के अगेंस्ट कोई एक्शन लेने का आपके पास राइट नहीं बचता है, ठीक है। इसका मतलब नोटिस मैंडेटरी है और कम भेजना ही भेजना होता है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे वही सेक्शन 98 जो है वो कह देता है कि भाई ये कुछ कंडीशन है जहाँ पे नोटिस भेजने की ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज अगर डिसऑनर हुआ है तो आपको नोटिस भेजनी ही भेजनी होगी।
यहीं पे सेक्शन 93 में एक और बात कही गई, वहाँ पे ये भी बोल दिया गया कि अगर जो मेकर है या जो एक्सेप्टर है या फिर ड्रॉई की हम बात करते हैं, जो प्राइमरीली लाइबल थे, तो ऐसा नहीं है कि उनको नोटिस भेजना ज़रूरी है। आप अपनी प्रायर पार्टीज़ को नोटिस भेजिए, ठीक है। आप होल्डर हैं, आपके पहले की जो पार्टीज़ थी, क्योंकि आपने उनसे सामान लिया तो वो इंडोर्स आपको किए थे, तो आप उनको नोटिस भेजिए। ऐसा कुछ नहीं है कि जो सबसे पहले जो सबसे पहले उस होल्डर मतलब जो उस एनआई के जो मेन पर्सन थे उनको नोटिस भेजना ज़रूरी है, ऐसा नहीं कहा गया, ठीक। लेकिन उसी के साथ सेक्शन 95 में ये बात बोल दी गई थी, जहाँ पे सेक्शन 95 डील करता है ना कि party receiving must transmit notice of dishonour, है ना, जो भी नोटिस उसको रिसीव हुई है वो उसको ट्रांसमिट करे, उसके आगे मतलब उसको और भी आगे पीछे भेजे कि भाई ये डिसऑनर हो गया, डिसऑनर हो गया। तो उसी के रिगार्डिंग बोला गया कि अगर कोई नोटिस आपको डिसऑनर की मिली है तो आप लाइबल बनते हैं कि रिजनेबल टाइम पीरियड के अंदर आप उस अपनी प्रायर पार्टीज़ को भी वो नोटिस भेज दीजिए कि ये डिसऑनर हो गया है। ऐसा कौन कहता है? सेक्शन 95। इसके अलावा ये सारी बातें सेक्शन 93 के अंदर डील की गई थी, ठीक। अब हम बात करते हैं सेक्शन 94 की, जो कहता है कि मोड ऑफ नोटिस क्या होना चाहिए, जो डिसऑनर का जो नोटिस है उसका मोड क्या होना चाहिए। देखिए मोड का सिंपल मतलब है कि आप नोटिस ओरल दे, रिटर्न दे, है ना। पर साथ में एक चीज़ और है कि नोटिस जब हम सर्व करते हैं तो इस सेक्शन के अंदर ये बात भी बोल दी गई कि आप किन पार्टीज़ को सर्व कर रहे हैं। जैसे कि अगर एजेंट वगैरह हैं तो आप उनके ऑथराइज एजेंट को भेज दीजिए नोटिस, आप लीगल रिप्रेजेंटेटिव को भेज दीजिए, अगर डेथ हो गई है तो उनके जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है उनको नोटिस भेज दीजिए, अगर इंसॉल्वेंसी का केस है तो जो असाइनी है उनको नोटिस भेज दीजिए, ठीक है। आपको जो नॉर्मल प्रायर पार्टीज होती है वो तो ठीक है, नॉर्मल कंडीशन हो गया, पर अगर ऐसे सिनेरियो का है तो फिर उस केस में आप इन लोगों को नोटिस भेजिए, ये भी सेक्शन 94 में डील किया गया। इसके अलावा 94 में बताया गया कि नोटिस कैसा होना चाहिए, वो रिटन फॉर्म में हो सकता है, ओरल फॉर्म में हो सकता है, बाय पोस्ट भेजा सकता है या किसी और तरीके से भेजा सकता है। लेकिन एक चीज़ बस ध्यान रखना है कि क्लियर एक्सप्रेशन होना चाहिए कि भाई ये इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो चुका है और अब आप लाइबल हैं, ये बात क्लियरली वहाँ मेंशन होनी चाहिए। Is it clear? तो 94 तो हमारा क्लियर हो गया, 95 का सेक्शन हमने डील ही कर लिया, जहाँ पे ये हो गया कि भाई प्रायर पार्टीज को आप इन्फॉर्म करिए, ठीक है ना, आपको नोटिस मिले, आप पीछे के लोगों को, अपने पहले के लोगों को भी नोटिस भेजिए, उसको ट्रांसमिट करिए नोटिस को। वहीं 96 क्या कहता है, एजेंट को। तो एजेंट के लिए बात क्या कही गई कि अगर एजेंट, सेक्शन 96 कह रहा है ना कि एजेंट फॉर प्रेजेंटमेंट, तो अगर एजेंट के पास नोटिस जाती है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो रिजनेबल टाइम पीरियड में वो उस नोटिस को प्रिंसिपल को भेज दे, है ना, प्रिंसिपल को इन्फॉर्म करे कि भाई ये चीज़ ऐसी हो गई है, ये डिसऑनर हो गया, आप लाइबल बनते हैं। तो ये किसकी एजेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती बनती है अकॉर्डिंग सेक्शन 96। वहीं 97 कहता है कि अगर आपने नोटिस भेजा और वो पर्सन डेड है तो उस केस में, तो उस केस में उन्होंने ये बोल दिया कि अगर ऐसा कुछ होता है कि आपने नोटिस डिस्पैच कर दी और आपको ये बात पता ही नहीं थी कि वो इंसान की डेथ हो चुकी है, तो ऐसे केस में वो नोटिस सफिशिएंट मानी जाएगी। अदरवाइज आपको पता है कि अगर डेथ हो गई और आपको पता है तो आपको नोटिस लीगल रिप्रेजेंटेटिव को भेजना था, उस पर्सन को नहीं जिसकी डेथ हुई है। पर अगर आपको ये फैक्ट पता ही नहीं था और आपने नोटिस भेज दी तो उस केस में आपका नोटिस सफिशिएंट माना जाएगा कि हाँ भाई आपने नोटिस भेजी है। ये बात कहाँ गई है? सेक्शन 97 में कही गई कि when notice to whom is dead, मतलब आप जिसको नोटिस भेज रहे हो वो अगर डेड कर गया तो ऐसा सिनेरियो अगर है तो फिर वो वैलिड मानी जाएगी। और वहीं सेक्शन 98 क्या कहा आपसे, 98 ने कह दिया कि कुछ ऐसी कंडीशन है जहाँ पर डिसऑनर की नोटिस भेजने की ज़रूरत ही नहीं है। जस्ट लाइक कि अगर, अगर जो पार्टी है उसने कह दिया कि भाई हमें इन्फॉर्म करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी डैमेज होगा हम देख लेंगे, उनको नोटिस की ज़रूरत नहीं है, तो ऐसे केस में आपको नोटिस भेजने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर प्रॉमिसरी नोट निगोशिएबल ही नहीं है तो फिर भी आपको किसी और को पीछे नोटिस भेजने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे कुछ केसेस वहाँ मेंशन किए गए जिनमें आपको नोटिस भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं 98 तक सेक्शंस तो हो गए, अब 99 सेक्शन जो होता है हमारा वो नोटिंग ऑफ नोटिस है, ठीक है। जो नोटिस ऑफ डिसऑनर है उसकी नोटिंग करने की बात कही गई। तो वहाँ पे बोला गया कि जैसे आपकी जो प्रॉमिसरी नोट हैं या बिल ऑफ एक्सचेंज हैं, अगर डिसऑनर हो जाते हैं, ठीक है, और आपको क्या करना है, आप होल्डर हैं, आपको करना क्या है कि रिजनेबल टाइम पीरियड के अंदर डिसऑनर होने का जो भी कॉज है उसको आपको नोटरी में जाके पूरा नोट कराना पड़ता है, ठीक है। और वहाँ पे जो नोटरी ऑथराइज पर्सन है, मतलब नोटरी जो है वो क्या करता है, उसको साइन वाइन कर देता है। अब आप ये जो नोटिस लिखेंगे ना, ये जो इन्फॉर्म करेंगे, वो आप उस इंस्ट्रूमेंट पे भी लिख सकते हैं या उसके साथ एक पेपर अटैच करके आप उस पर लिख सकते हैं या इंस्ट्रूमेंट और पेपर दोनों पे भी लिख सकते हैं। पर आपको क्या करना है, वो कॉज वगैरह within a reasonable time period notary के पास जाके रिकॉर्ड करवा के आपको भेजना है। तो उसी को हम कहते हैं नोटिंग ऑफ नोटिस, ठीक है। ये सेक्शन 99 में बोला गया। और यही जब नोटरी साइन कर देता है ना तो ये सर्टिफिकेट बन जाता है, उसी को बोलते हैं प्रोटेस्ट। सेक्शन 100 डील करता है। मतलब क्या हो गया कि जब आप नोट अगर होल्डर हैं आप और आपका डिसऑनर हो गया तो आप ये कॉज वगैरह विद इन अ टाइम पीरियड जाके नोटरी पब्लिक के पास जाके रिकॉर्ड कराते हैं, नोटरी उस पर साइन कर देता है, तो ये जो सर्टिफिकेट बना उसको हम बोलते हैं प्रोटेस्ट, ठीक है, सेक्शन 100 के अंदर। तो अभी सेक्शन 99 में एक चीज़ और क्या बोली गई, इस नोटिंग में क्या-क्या होना चाहिए, आप जो नोटिंग करवा रहे हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। तो नोटिंग में उन्होंने बोला कि फैक्ट ऑफ डिसऑनर, कि भाई आपका इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया, इस बात को वहाँ मेंशन होना चाहिए क्लियरली। कब डिसऑनर हुआ वो डेट मेंशन होनी चाहिए। रीज़न ऑफ डिसऑनर की डिसऑनर किस वजह से हुआ है वो कॉज आपका मेंशन होना चाहिए। और अगर एक्सप्रेसली ये दिख नहीं रहा कि भाई आपका इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हुआ है पर जो होल्डर है वो उसको डिसऑनर ट्रीट कर रहा है, तो वो क्यों ट्रीट कर रहा है आपको वो भी मेंशन करना होगा, क्योंकि आप ही तो होल्डर हैं। अगर आप वो है नहीं डिसऑनर पर आप ट्रीट कर रहे हो उसको डिसऑनर, तो क्यों कर रहे हो आप डिसऑनर, आपको ये बताना होगा। इसके अलावा क्या आ जाएगा आपका नोटरी चार्जेस। नोटरी चार्जेस मतलब कि जो भी आपने नोटरी से सर्टिफाई किया हो तो वो उस पर जो भी पेमेंट लगती है, ऐसे होता है ना कि, कि ये नोटरी चार्जेस पे करने हैं आपको, तो वो चार्जेस भी कितने हैं वो सब वहाँ मेंशन होने चाहिए। क्लियर है? तो ये चीज़ आपकी नोटिस में होना चाहिए। तो इस तरह से पूरा ये आपका हो गया dishonour of negotiable instrument, negotiable instrument and I hope आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best, thank you so much.